हम बात करने वाले हैं, अगर आप whatsapp यूज़ करते हैं एंड्रॉयड मोबाइल में और आप जब किसी को मैसेज करने का ट्राई कर रहे होते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके मैसेज वगैरह वहाँ पर नहीं जाते हैं सामने वाले के पास। यहाँ पर ये problem आती क्यों है या इसका solution क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको दिखाता है ये टाइम टाइम दिखा रहा है यहाँ पर फाइव ट्वेंटी सेवन पर मैंने मैसेज किए तो यहाँ पर यहाँ पर दिखा रहा है सिर्फ टाइम। हालांकि मेरे मैसेज वहाँ पर चले जाते सामने वाले के पास तो यहाँ पर टिक का निशान आ जाता, बट ऐसा कुछ भी नहीं है, मेरे मैसेज यहाँ पर गए नहीं है। मोस्टली ये problem आती क्यों है जा, जान लीजिए। आपने अगर मोबाइल डाटा यूज़ कर रहे हैं उसको ऑन है वो बंद कर दीजिए, बंद करके फिर से ऑन कर लीजिए। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये काम करना है, वाईफाई है उसको ऑन ऑफ कर लीजिए, या फिर आप इन सबको छोड़ के करना क्या है, एयरप्लेन मोड है उसको ऑन कर दीजिए। जो आपके मोबाइल में होता है जिसको हम फ्लाइट मोड बोलते हैं उसको ऑन करिए, दस सेकंड ऑन रखिए, फिर उसके बाद बंद कर दीजिए। नेटवर्क से रिलेटेड problem होगी, इंटरनेट से रिलेटेड problem होगी तो वो सॉल्व हो जाएगी हंड्रेड एंड परसेंट, इसमें कोई वो नहीं है। तो आपको सबसे पहले तो यही काम करना होगा, एयरप्लेन मोड ऑन ऑफ कर लेना है। देन उसके बाद आपको क्या करना है, आपको आना है प्ले स्टोर के अंदर। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको सर्च कर लेना है जो आपका whatsapp है, तो whatsapp को सर्च कर लेते हैं। और यहाँ पर whatsapp का अगर आपको अपडेट आया है, आपको चेक कर लेना है। whatsapp का अगर अपडेट आया है तो मेक श्योर whatsapp को अपडेट कर लेना है, अप टू डेट रखें अपने whatsapp को। जैसे आप अपने whatsapp को अप टू डेट कर लेंगे, problem आपकी हंड्रेड एंड वन परसेंट सॉल्व हो जाएगी, किसी भी तरह से कोई problem नहीं होगी। अगर फिर भी अपडेट करने के बाद problem एज इट इज़ बनी रहती है तो एक और आप काम कर सकते हैं, आपको चेक करना है, किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पर लिखिए आप डाउन डिटेक्टर, या फिर पूरा आप लिख सकते हैं whatsapp डाउन डिटेक्टर। तो आपको whatsapp की पूरी डिटेल मिल जाएगी कि आपका जो whatsapp है अभी डाउन चल रहा है उसका सर्वर या नहीं चल रहा है। अगर उसका सर्वर डाउन चल रहा है, मैसेज से रिलेटेड problem है, तो आपको ये देखने को मिल जाएगी। जैसे कि आप नीचे देख भी सकते हैं मोस्ट रिपोर्टेड problem, मतलब अभी रिपोर्ट किस चीज़ ज़्यादा हो रही है, लोग whatsapp को किससे रिलेटेड रिपोर्ट कर रहे हैं कि यहाँ पर उनको सेंड मैसेज मैसेज सेंड करने में ज़्यादा problem आ रही है। फिफ्टी एट परसेंट आप देख भी सकते हैं यहाँ पर सेंडिंग मैसेज, ये problem अभी ज़्यादा चल रही है, लोगों ने रिपोर्ट किया हुआ इससे रिलेटेड। और रिसीविंग मैसेज में देख सकते हैं ट्वेंटी फोर परसेंट, मतलब यहाँ पर मैसेज से रिलेटेड problem ज़्यादा आ रही है। आप देख भी सकते हैं डेट वाइज यहाँ पर फोर्थ अप्रैल टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर, यहाँ पर टाइमिंग वगैरह सब यहाँ पर दिखा रही है। अगर आपको रिपोर्ट से रिलेटेड problem चेक करनी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं डाउन, मतलब अपना जो सर्वर है वो डाउन चल रहा है। तो बस थोड़ा सा वेट करिए, problem ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएगी। अगर नहीं होती है तो मुझे comment करके बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और solution लेकर आऊँगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love.